नमस्कार फ्रेंड्स, RO टेक्निकल में आपका स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे, सेफ होंगे। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में मैं एक कमेंट लेने वाला हूं। हमारे व्यूवर ने हमसे क्वेश्चन किया है कि हम जो RO वाटर प्यूरीफायर का पानी पीते हैं, क्या वो बॉईल करना ज़रूरी है या हम RO का पानी डायरेक्ट पी सकते हैं? तो आज की वीडियो में हम यही कमेंट लेंगे और इसे थोड़ा एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि जो भाई भी हमारी वीडियो देख रहे हैं, जो भी व्यूअर्स हैं, उनको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हमें थोड़ा कंपैरिजन पता होना चाहिए कि बॉयल पानी में किस लेवल का प्यूरिफिकेशन होता है। अगर हम प्यूरिफिकेशन के एंगल से बात करें, बॉयल पानी और RO का पानी किस लेवल पे प्यूरिफिकेशन करता है। देखिए, सबसे पहले हम लेते हैं बॉयल पानी। देखिए, जब हम पानी को बॉयल करते हैं तो बॉईल करने से सिर्फ हमारे जो पानी के अंदर जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरस वगैरह रहते हैं वही डीएक्टिवेट होते हैं, ठीक है। और बात करें जो पानी में डस्ट, मड, पार्टिकल्स वगैरह रहते हैं, केमिकल इम्प्योरिटीज़ वगैरह रहती हैं, या अगर हमारा पानी साल्टी पानी है, ज़्यादा टीडीएस है हमारे पानी का, या पानी में अगर हार्डनेस ज़्यादा आ रही है, तो क्या वो सारी चीज़ें बॉयल पानी से ख़त्म हो जाती हैं? ऐसा नहीं है, वो चीज़ें ख़त्म नहीं होती। सिर्फ अगर हमारा पानी बॉयल है तो उसमें सिर्फ जर्म्स, बैक्टीरिया ही क्लियर होते हैं। अब दूसरी तरफ अब हम बात करें अगर RO वाटर प्योरीफायर की, तो RO वाटर प्योरीफायर में ये आप जो फिल्टर्स वगैरह ये जो आप सारे देख रहे हैं, इसमें पाँच छः स्टेज पे अगर कुछ इस टाइप का ही वाटर प्योरीफायर आपके पास है। देखिए, मार्केट में बहुत सी कंपनियां हैं जो कि RO वाटर प्योरीफायर बनाती हैं और उनमें ये कुछ इस टाइप के ही 90% इस टाइप के फीचर्स ही दिए गए रहते हैं, जिसमें कि एक फ़िल्टर वगैरह रहता है, सेडिमेंट फ़िल्टर रहता है, चारकोल फ़िल्टर रहता है, RO का मेम्ब्रेन रहता है और ये यूवी चैम्बर रहता है। अब हम बात करें कि RO वाटर प्यूरीफायर क्या काम करता है। देखिए, सबसे पहले हम तीन टाइप की इम्प्योरिटीज़ लेते हैं। डस्ट, मड, पार्टिकल्स वगैरह, जो कि हमारे RO का जो फिल्टर रहता है, प्री सेडिमेंट फिल्टर, अगर एक आपके RO के साथ लगा हुआ है तो डस्ट, मड, पार्टिकल्स वगैरह हमारा उसमें रुकता है। उसके बाद हमारा एक फिर सेडिमेंट फिल्टर एक और इस यूनिट में लगा रहता है, उसका भी काम यही रहता है, जो पानी में डस्ट, मड, पार्टिकल्स वगैरह आते हैं, लगभग वो फिल्टर्स फाइव माइक्रोन तक के फिल्टर्स रहते हैं, जो कि हम डायरेक्ट आंखों से भी नहीं देख सकते, इतनी बारीकी से हमारे RO के जो फिल्टर होते हैं पानी को छानते हैं या फिल्टर करते हैं, ठीक है। अब ये तो हमारा डस्ट, मड, पार्टिकल्स वगैरह। अब इसके बाद आ जाता है हमारा RO जो होता है, उसमें ये चारकोल फिल्टर भी होता है। ये जो आप बैक साइड में देख रहे हैं चारकोल फिल्टर होता है।
अब चारकोल फिल्टर का काम रह, ये रहता है, ये silver coated impregnated activated carbon रहता है, ठीक है। अब इस कार्बन फिल्टर का काम ये रहता है जो पानी में केमिकल इम्प्योरिटीज हम लोग लेते हैं, जैसे हम ले लिया bad colour, smell, excess chlorine, जो और भी जो केमिकल्स एक्सेस मात्रा में जो रहते हैं उन्हें भी ये RO सिस्टम जो है या जो कार्बन फिल्टर है हमारे RO वाटर प्योरीफायर को अपने में एब्जॉर्ब करता है केमिकल इम्प्योरिटीज। जैसे थोड़ा सा अगर टेस्ट में भी अगर दिक्कत आ रही है या थोड़ी स्मेल वगैरह आ रही है जिसे हम ऑर्डर वगैरह बोलते हैं, वो चीज़ की दिक्कत है तो वो सारा हमारा चारकोल फिल्टर दूर कर दूर कर देता है। इसके बाद फिर देखिए ये केमिकल इम्प्योरिटी जो ये दूर करता है ये हमारा बॉइलिंग पानी में नहीं होगा। जो डस्ट डस्ट मड पार्टिकल्स वगैरह के लिए हमारा सेडिमेंट फिल्टर इसमें रहता है वो बॉइलिंग बॉइलिंग पानी में नहीं रहेगा। अब चलो ठीक है, हम ये कहते हैं कि हमारे यहाँ पानी साफ़ आता है, आ, हमारे यहाँ स्मेल भी नहीं आती, हम उसी पानी को बॉईल करके पी लेते हैं, और या फिर हम RO के पानी को बॉईल करके पीना चाहते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात ये आ जाती है कि RO का पानी जो है हमें बॉईल क्यों करना है। हमें हमें बॉईल हम ये सोच के करते हैं, या कई बार हमारे पास भी ऐसे कमेंट्स आते हैं कि भाई हम RO का पानी बॉईल करके पीते हैं। तो देखिए अगर आपके पास ऐसा कोई वाटर प्योरीफायर है जिसमें कि यूवी सिस्टम लगा हुआ है, ये जो यूवी चैम्बर है इसका काम रहता है जो इसके अंदर अल्ट्रावायलेट लैंप रहता है उसका काम यही रहता है जो पानी में जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरस वगैरह रहते हैं, जब पानी इसमें से घूम के आता है तो वो उसको जो जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरस है उनका असर पानी से ख़त्म कर देता है और जो हमारा स्टोरेज टैंक में पानी जो स्टोर होता है वो प्योर पानी स्टोर होता है। ठीक। अब कुछ RO वाटर प्योरीफायर या कुछ वाटर प्योरीफायर ऐसे भी हैं जिसमें कि यूवी नहीं लगी रहती। ठीक है। अगर यूवी वाला सिस्टम आपके पास नहीं है तो आप चाहते हैं कि जो हमारे पास फिल्टर लगा हुआ है, यूएफ फिल्टर रहता है प्लस या फिर ग्रेविटी बेस्ड फिल्टर वगैरह भी आते हैं, तो अगर वो फिल्टर आपके पास है तो उस फिल्टर को आप बॉईल करके पी सकते हैं, मतलब पानी को फिल्टर किया और उस पानी को हमने बॉईल कर लिया। लेकिन अगर आपके RO में यूवी सिस्टम लगा हुआ है तो पानी बॉईल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो वेस्ट ऑफ टाइम है, वेस्ट ऑफ एनर्जी है, वेस्ट ऑफ गैस है। फिर उसमें प्रोसेस भी बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है कि भी पहले उसे बॉईल करो, फिर उसे ठंडा करो, उसमें फिर गैस की भी ये सारी होती है। तो मोटा मोटा आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि दो हरफों में बात ख़त्म करूँगा, दो वर्ड्स में बात ख़त्म करूँगा कि अगर आपके पास कोई ऐसा वाटर प्यूरीफायर है जिसमें कि यूवी लगा हुआ है और यूवी सिस्टम प्रॉपर काम कर रहा है, क्योंकि कई बार RO सिस्टम या यूवी वाटर प्यूरीफायर ऐसे होते हैं जिसमें कि यूवी सिस्टम तो लगा रहता है लेकिन उसके अंदर यूवी एग्जैक्ट काम नहीं कर रही होती, वो हमें पता ही नहीं चल पाता है।
कुछ सिस्टम ऐसे होते हैं जिसमें कि यूवी काम नहीं करे तो वो पानी जो है बाईपास होके आ रहा होता है और फिर उसमें हमारे जो जर्म्स बैक्टीरिया वाला जो पानी का प्यूरिफिकेशन होना चाहिए वो चीज़ नहीं होता। ये ज़रूर आपको कंफर्म कर लेना चाहिए कि आपके पास जो सिस्टम है उसमें जो यूवी लगी है वो प्रॉपर काम कर रही है नहीं। अगर तो प्रॉपर काम कर रही है तो आप उसका पानी ले सकते हैं। अब एक चीज़ और भी है, चलो ये हुआ हमारा RO water purifier. RO water purifier में हमारा तो क्या रहता है कि जो पानी जो आता है फिल्टर होके उसका फ्लो कम रहता है, मतलब एक घंटे में एक से आठ से दस लीटर पानी फिल्टर करता है जो डोमेस्टिक में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। अब कुछ वाटर प्यूरीफायर ऐसे रहते हैं जो कि RO नहीं होते, वो यूवी वाटर प्यूरीफायर होते हैं। अब यूवी वाटर प्यूरीफायर में क्या रहता है, ये मेम्ब्रेन नहीं रहती या ये मोटर नहीं रहती, उसमें ये सिस्टम रहता है कि सेडिमेंट फिल्टर, कार्बन फिल्टर और यूवी सिस्टम या यूएफवी अगर लगा हुआ तो लगा रहता है, उससे पानी फिल्टर होकर हमारे टैंक में जाता है। अब हम बात करें UV plus UF water purifier की, तो उसमें भी एक चीज़ हमें ध्यान रखनी होती है कि ये नहीं कि हमारे यहाँ अगर यूवी वाटर प्यूरीफायर लगा हुआ है, मैं माफ़ी चाहूँगा मेरा यूवी वर्ड बार बार मेरे को यूज़ करना पड़ रहा है, अगर यूवी लगा हुआ है तो हमें जो है जो पानी भरने की स्पीड है या जो प्योर पानी जो हमारा आएगा, RO की बात नहीं कर रहा, जो नॉर्मल यूवी प्यूरीफायर है उसकी स्पीड हमें कितनी रखनी है इस पर भी डिपेंड करता है। अगर तो हमने पानी का फ्लो बहुत तेज़ी से खोल दिया और उसका फ्लो एक मिनट में एक से सवा लीटर ना रह के उससे तेज या उससे डबल कर दिया, तो जो हमारा एक एक्सपीरियंस है या जो हमने पढ़ा है या जो सुना है, जो एक्सपर्ट्स की हमने जो कमेंट्स वगैरह सुने उसमें उतना प्योरिफिकेशन नहीं रहता। इसलिए ब्रांडेड कंपनियां भी जो रहती हैं वो भी यही कहती हैं कि जो हमारा वाटर प्योरीफायर रहता है, RO water purifier, normal जो वाटर प्योरीफायर जो कि इलेक्ट्रिक सिस्टम से चलता है, तो उसका फ्लो जो है हमें एक मिनट में एक से सवा लीटर का फ्लो ही रखना है प्योर पानी का। उससे तेज़ रखेंगे तो वो तो नेचुरल है ना, अगर हम तेज़ी से पानी अगर हमने खोल दिया तो जल्दी जल्दी फिल्टर घूमता हुआ आएगा, वो उतना उस लेवल का प्यूरिफिकेशन नहीं कर पाएगा जितना कि हमें एक सवा लीटर का फ्लो रखने पे होगा। तो स्पेशली एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि अगर हमारा विदाउट RO वाला वाटर प्योरीफायर है तो उसका पानी का जो हमें फ्लो है एक मिनट में एक से सवा लीटर का रखना है। टाइम ज़रूर लगेगा भरे में, लेकिन प्यूरिफिकेशन उसका बढ़िया होगा कंपेयर टू हाई फ्लो अगर हमने खोल दिया। और दूसरा, अगर ऐसा सिस्टम लगा हो जिसमें यूवी लगे तो बॉईल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा ये ई बॉइलिंग का काम करता है। आपने सुना होगा, एक वर्ड सुना होगा ई बॉइलिंग, तो ई बॉइलिंग का प्रोसेस हमारा यही रहता है कि इसमें जो इलेक्ट्रिक की बॉइलिंग जो यूवी वगैरह की रेस से जो जर्म्स बैक्टीरिया वायरस वगैरह डीएक्टिवेट होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि जो हमारे व्यूवर थे जिन्होंने ये कमेंट किया था और ये क्वेश्चन किया था हमारे से कि क्या बॉयल पानी, हाँ एक चीज़ और भी है, माफ़ी चाहूँगा दोबारा मेरी वीडियो दो मिनट की और चलेगी। आ, एक चीज़ और भी है, कई बार डॉक्टर्स वगैरह सलाह देते हैं, मान लो हमारे पेट, हम RO का पानी भी यूज़ कर रहे हैं, पानी अच्छा फिल्टर है, पानी का टेस्ट भी आ रहा है, लेकिन कई बार डॉक्टर्स वगैरह ये सलाह देते हैं कि भाई अगर आपके पेट में कुछ गड़बड़ी चल रही है कि नहीं जी अगर आप पानी पी रहे हैं, RO का पानी पी रहे हैं तो उसको भी बॉईल करके पीजिए। हाँ, double safety point of view से अगर आप देखें तो उसके कहते हैं आप पानी को बॉईल करके पी सकते हैं, RO के पानी को बॉईल करके पी सकते हैं। डॉक्टर की सलाह ज़रूर माननी चाहिए, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो जिन दिनों में हमारी तबीयत ख़राब है या हमारा कुछ स्वास्थ्य ख़राब चल रहा है और अगर डॉक्टर की सलाह है कि भाई RO का पानी भी बॉईल करके पीजिए तो एक्स्ट्रा सेफ्टी लेने की वो आप ले सकते हैं और उसे नज़रअंदाज नहीं किया जाता, लेकिन नॉर्मल दिनों में आप ऐसे डायरेक्ट पानी ले सकते हैं। हाँ, डायरेक्ट जो पानी हमने उसे फिल्टर के वो बॉइलिंग वाला बॉइलिंग किया, मान लो हमारे यहाँ पानी का टीडीएस ही 700 आ रहा है, हम 700 पानी के टीडीएस को बॉईल करके हम सोच लेंगे चलो हमें इसको नहीं लगाना, हमने पानी पिया डायरेक्ट उसको बॉईल करके पी लिया, बॉईल करके पीने से तो पहली बार टेस्ट नहीं आएगा 700 टीडीएस के पानी का। तो RO का पानी बस एक ही कंडीशन में आप बॉईल कीजिए जब डॉक्टर वगैरह सलाह देते हैं। बस फाइनल आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी जो जानकारी अपनी तरफ से जो मैंने आपको क्लियर करने की कोशिश की है ज़रूर क्लियर हुई होगी। और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, ऑल पर प्रेस कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ऐसे जो डाउट्स वगैरह हमारे कुछ बंदों के माइंड में रहते हैं तो सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। Thanks for watching.